Hello everyone, welcome to you all on my YouTube channel. I hope आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी जो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन है वो भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो मैं आज आपको यहाँ पर जो BARC हमारी जो साइट है उसके अंदर क्या है, एक साइंटिस्ट पोस्ट होती है, उसके लिए हमारे Application Forms जो है वो ऑन हो चुके हैं। तो इसका क्या नाम है, recruitment of scientific officers in the department of atomic energy, जिसको बोलते हैं BARC। तो यहाँ क्या है, group A post of government of India की तरफ से क्या है ये रिक्रूटमेंट होती है। तो यहाँ क्या है, इसमें हमारे जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसकी डेट्स रिलीज हो चुकी है। तो यहाँ क्या है, देखो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑफ एप्लीकेशन उसकी डेट है थर्टी दिसंबर को रिलीज हो चुकी है, मतलब कि कल रिलीज हो चुकी थी। और इसका जो लास्ट सबमिशन है Application Form का वो है थर्टी जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। फिर उसके बाद है यहाँ पर हमारे यहाँ क्या है, जैसे कि हम नॉर्मली कोई भी एग्जाम फिल करते हैं तो नॉर्मली जैसे कि यहाँ इसको क्या BARC कंडक्ट करवा रही है इस एग्जाम को, साइंटिस्ट पोस्ट के लिए क्या है हमारी एग्जाम होती है। तो यहाँ पर क्या है, जैसे कि हमारा अगर gate EXAM होता है उसमें अगर बहुत अच्छा स्कोर होता है या बहुत अच्छी रैंक होती है तो हम क्या है BARC के बेस पर भी हम क्या है इसको, ये देखो last date of sorry for uploading the GATE twenty four score for the candidates applying on the basis GATE 24 score. तो यहाँ क्या है, बहुत अच्छा स्कोर आता है तो हम उसके बेस पर भी इसको क्या फिल कर सकते हैं इस फॉर्म को। तो यहाँ क्या है, अगर हम नॉर्मल BARC के अंदर ही इसको फिल करते हैं तो उसमें क्या है, हमारे पहले एग्जाम देनी पड़ती है, उसके बाद इंटरव्यू के लिए हमारा सिलेक्शन होता है। लेकिन हम gate के बेस पर करते हैं तो यहाँ क्या है, डायरेक्ट हमारे हमें इंटरव्यू में ही जाना पड़ता है, कोई एग्जाम नहीं देनी होती। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि हमारा BARC जो एग्जाम है उसमें बहुत अच्छी रैंक आनी चाहिए। फिर उसके बाद क्या है, शॉर्ट लिस्टेड जो कैंडिडेट्स है उनका फर्स्ट वीक में पता लग जाएगा कि कौन-कौन इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए हैं। तो फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल 2024 में आप लोगों को ये चीज़ पता लग जाएगी। फिर उसके बाद है हमारे फिर सिलेक्ट जिनका सिलेक्शन होगा इंटरव्यूज के लिए वो है 14 मई टू 14 जून तक हमें ये पता लग जाएगा। फिर उसके बाद है जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है, candidates finally selected for OCES 2024 on online application portal. यहाँ क्या है, सिलेक्टेड स्टूडेंट क्या है, फर्स्ट वीक ऑफ जून 2024 को वो अपना रोल नंबर देख सकते हैं। यानी जो सिलेक्टेड स्टूडेंट्स है वो अपनी जो भी इंफॉर्मेशन है कि आपका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है, वो फर्स्ट वीक ऑफ जून को अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन डेट्स थी कब हमारी एग्जाम होगी। तो ऑनलाइन एग्जाम जो है इसका मोड जो होता है वो ऑनलाइन होगा और एग्जाम जो है कब होगी तो वो है 16 मार्च टू 17 मार्च को क्या है हमारी एग्जाम होगी। तो यहाँ क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन जो थी मैंने आपको बता दिया, लेकिन इस एग्जाम को क्या है बहुत कम लोग ही क्रैक कर पाते हैं। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि ये जो एग्जाम होती है बहुत लिमिटेड एज के लिए ही होती है। जैसे जनरल कैटेगरी में क्या है, लास्ट सॉरी लास्ट जो एज है वो 26 ही मानी जाती है। यहाँ पर क्या है, click here for new registration, जिस जो बंदा पहले रजिस्ट्रेशन कर चुका है तो वो क्या है वापस से न्यू रजिस्ट्रेशन नहीं करेगा, वो ऑलरेडी ये क्या है login for already register candidates यहाँ पर अपना वो करेंगे, लॉगिन करेंगे। एंड जो फर्स्ट बार अपना रजिस्ट्रेशन कर रहा है वो यहाँ करेगा click here for new registration पर क्लिक करके अपना पहले रजिस्ट्रेशन करेगा एंड उसके बाद अपना फॉर्म फिल करेगा। और फॉर्म फिल करने के लिए क्या है, रेफरेंस डॉक्यूमेंट्स है। तो यहाँ क्या है, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, कब एग्जाम होगी, एग्जाम का मोड क्या होगा, जो भी चीज़ें थी वो मैंने आपको इस चीज़ में कवर कर दी है। उसके बाद क्या है, हाउ टू अप्लाई, आपको अप्लाई कैसे करना है वो सारी चीज़ें आपको इसके अंदर दी हुई है। फिर उसके बाद है हमारे कुछ इंफॉर्मेशन वाउचर है, इसको आपको बहुत अच्छे से रीड करना है, क्या क्या इंफॉर्मेशन दी हुई है उसके बेस पर ही आपको अपना Application Form फिल करना है। फिर है एज एंड एप्लीकेशन फीस, तो एज और एप्लीकेशन फीस हम एक बार देख लेते हैं। तो इसमें क्या दिया हुआ है, ये देखो, जनरल की जो एज लिमिट होती है वो है 26 ईयर्स एंड उसके बाद क्या है ओबीसी है उसकी है 29 ईयर्स, फिर है एससी एंड एसटी है, इनकी जो मैक्सिमम एज लिमिटेशन है वो है हमारी thirty four sorry thirty one years. फिर उसके बाद है हमारे यहाँ फीस अगर हम देखें तो जनरल की हमारी 500 है, ओबीसी की भी 500 है और एससी एसटी में कोई भी फीस नहीं लगती है। तो ये सब चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी कि कितनी क्या फीस है और क्या आपकी एज क्राइटेरिया है। यहाँ क्या होता है, एज क्राइटेरिया इतना लिमिटेड होता है कि बच्चा जब तक इसके बारे में सुनता है समझता है तो वो क्या है, वो अपनी एज को क्रॉस कर लेता है। तो इसलिए क्या है, इस पोस्ट को बहुत कम लोग ही क्रैक कर पाते हैं। तो यहाँ क्या होता है, इसका जो बेस होता है एग्जाम का वो CSIR NET के ऊपर ही बेस्ड होता है। बट इसमें ये क्या होता है, जैसे कि अपना CSIR NET होता है उसके PYQs हमें प्रोवाइड होते हैं, रेस्पॉन्स शीट आती है। बट इसमें क्या होता है, ऑनलाइन एग्जाम होता है, इन्हीं के पोर्टल पर होता है। उसके बाद क्या होता है, कोई हमें रेस्पॉन्स शीट नहीं मिलती। इसके बेस पर क्या है, जो बंदा एग्जाम दे के आता है वही अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर सकता है कि कैसा पेपर आता है क्या नहीं आता है। जब क्योंकि इसका कोई हमें कोई किसी भी साइट पर कोई भी आपको PYQs इसके नहीं मिलेंगे। तो इसके लिए क्या है, हम जब एग्जाम देने जाते हैं तभी कोई हमें हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता है, तभी हमें पता लगता है कि ये एग्जाम का पैटर्न कैसा आता है, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन जहाँ तक मुझे पता है, मुझे पता नहीं है, मतलब काफ़ी बच्चे देते हैं तो उनसे पता लगा है कि इसमें जो पैटर्न होता है वो CSIR NET के जैसा ही होता है, उसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन इसका जो टाइम ड्यूरेशन है और जो एग्जाम का जो ऑप्शंस पूछने का जो तरीका है वो थोड़ा डिफरेंट होता है। आई होप आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहे तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.